आपको याद होगा हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को हरियाणा का एक गैंगस्टर जिसने जान से मारने की धमकी दी थी आज से छः महीने पहले। उस गैंगस्टर का नाम था गैंगस्टर मीपा और न सिर्फ मीपा गैंगस्टर ने हरियाणा के मुख्यमंत्री को जान से मारने की धमकी दी थी, बल्कि हरियाणा पुलिस को भी वो धमकी देता हुआ दिखाई दिया था। लेकिन आज इस बारे में हम इसलिए चर्चा कर रहे हैं, आप सोच रहे होंगे कि आज इतने दिनों के बाद उस बारे में चर्चा क्यों की जा रही है, तो इस बारे में एक अपडेट देखने को मिल रहा है और गैंगस्टर मीपा की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और सोशल मीडिया पर वायरल करने के पीछे ये दावा किया जा रहा है कि वो गैंगस्टर मीपा अब अमेरिका में लगातार पिट रहा है। यानी गैंगस्टर मीपा जो अपने आप को बड़ा गैंगस्टर बताता है, सोशल मीडिया पर चिल्लाता है, लोगों को भद्दी भद्दी गालियाँ दिया करता है, वो गैंगस्टर मीपा अब अमेरिका की गलियों में सड़कों पर पिटता हुआ दिखाई दे रहा है। उसे कोई भी आकर पीट के चला जाता है। तो क्या है इस कहानी की सच्चाई, इस वीडियो की सच्चाई क्या है, आपको बताएंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है देवनाथ पांडे और आप देख रहे हैं BDF NEWS की क्राइम सीरीज खलनायक, जिसमें हम आपको रोजाना सुनाते हैं अपराध की दुनिया से जुड़ी छोटी और बड़ी खबरें। तो इसे ध्यान से देखिए, इसका नाम है गैंगस्टर मीपा और इसी ने आज से छः से सात महीने पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को फरसे से काटकर जान से मारने की धमकी दी थी और उस समय भी हमने खबर दिखाई थी और आप सभी ने उस खबर को बहुत प्यार दिया था, बहुत ही शिद्दत से आप लोगों ने उस खबर को देखा था। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप चाहें तो दोबारा उस खबर को जाकर आप देख सकते हैं। तो इस खबर में अपडेट ये है कि उसी गैंगस्टर मीपा को पकड़ने के लिए पुलिस जहां लगातार कोशिशें कर रही थी, पुलिस के गिरफ्त में तो नहीं आया क्योंकि वो अमेरिका में बैठा हुआ है, लेकिन अमेरिका में बैठकर मीपा उसके बाद भी सोशल मीडिया पर और सारे और कई सारे गैंगस्टरों को लेकर बहुत ही भद्दे भद्दे शब्दों का इस्तेमाल करता है, अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल करता है और लोग कहीं ना कहीं उसके इंतज़ार में रहते हैं कि कब गैंगस्टर मीपा मिले और कब उसकी जो है हालत ख़राब करते जाए। तो गैंगस्टर मीपा का कोई नया मामला नहीं है, इससे पहले भी गैंगस्टर मीपा ने कई बार कई समाज के लिए अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल कर चुका है। फिर वो गैंगस्टर मीपा के अंदर एक खास बात देखी जाती है कि पहले तो लोगों को गालियाँ दिया करता है, फिर बाद में जब मामला बहुत ज़्यादा विवादित हो जाता है, लोग उसे खोजते हैं मारने के लिए, तो माफ़ी मांग लेता है। लेकिन इस बार जो वीडियो सामने आया है उस वीडियो को देखकर अगर आप गैंगस्टर मीपा के बारे में और ज़्यादा जानेंगे तो आप ये सोचेंगे कि गैंगस्टर मीपा के बारे में एक सच्चाई और है कि गैंगस्टर मीपा की कहीं ना कहीं हमेशा पिटाई होती दिखाई देती है। तो सोशल मीडिया पर जो वीडियो इस समय वायरल हो रहा है उस वीडियो में गैंगस्टर मीपा को अमेरिका के अंदर कोई ट्रक में पीटता हुआ दिखाई दे रहा है और चेहरे को ध्यान से अगर आप देखेंगे तो ये गैंगस्टर मीपा है। हालांकि इस वीडियो को हम यहाँ पर नहीं दिखा सकते, वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर उस वीडियो को हम दिखाएंगे तो शायद कम्युनिटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट होगा। वीडियो को देखकर आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा। अब जब आप पहला वीडियो देखेंगे गैंगस्टर मीपा का, उस वीडियो को या फिर इस वीडियो को देखकर आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि गैंगस्टर मीपा कितना ही आ, बड़ा डरपोक गैंगस्टर कहा जाता है, क्योंकि इसके बारे में एक बात निकल कर सामने और आती है।
कहा जाता है कि गैंगस्टर मीपा एक बार नीरज बवाना गैंग के लिए कुछ इस तरह के अपशब्दों का प्रयोग कर रहा था, तो नीरज बवाना गैंग के बदमाश भी वहां जाकर इसकी पिटाई कर कराते हैं और सोशल मीडिया पर इसको पीटते हुए वीडियो डालते हैं। उस खबर को भी हमने आपको दिखाया था। तो गैंगस्टर मीपा की सच्चाई यही है कि गैंगस्टर मीपा इस समय अमेरिका में बैठा हुआ है और उसे लगता है कि वहाँ बैठकर वो किसी को भी गाली दे सकता है, किसी को भी कुछ कह सकता है, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि वहाँ पर भी लोग पहुँच जाएंगे और उसकी वहाँ पर जमकर पिटाई कर देंगे। फिलहाल लिंक में जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन में आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। यही गैंगस्टर मीपा की सच्चाई है और मीपा की पिटाई के बाद अब कहीं ना कहीं वो लोग ज़रूर इस वीडियो को देख रहे हैं, वो लोग ज़रूर इस सुकून महसूस कर रहे हैं जो गैंगस्टर मीपा द्वारा सताए गए थे। फिलहाल इस खबर पर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखते रहिए BDF NEWS, क्योंकि यहाँ पर हम लगातार अपराध की दुनिया से जुड़ी हुई छोटी और बड़ी खबरें दिखाया करते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और कोई गलती हो गई हो तो हमेशा की तरह क्षमा कर दीजिए। नमस्कार।